गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आप सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, रात के सात बज चुके हैं और ये देखिए यहाँ पर मैंने सारा पूजन का सामान एकत्रित कर लिया है। तो फ्रेंड्स, पूजन में मैंने रोली, मोली, चावल, अबीर, गुलाल, कुमकुम, मेहंदी, हल्दी, मिठाई, श्रीफल, केले और जल से भरा लोटा लिया है मैंने, तांबे का लिया है, चलनी ली है और पान लिया है मैंने पूजन के लिए। और ये देखिए यहाँ पर फूल, बेलपत्र, धतूरा, दूर्वा, छोटी फूल जिसको हम कचरिया बोलते हैं, आंकड़ा के फूल, जलकुंभी के फूल और भी बहुत सारे फूल लिए हैं, आप देख सकते हैं। फूलों में गुड़हल, गेंदा, कनेर, चमेली के फूल लिए हैं। यहाँ पर गेहूं के दानों पर मैंने दिया रख लिया है, गरुड़ जी। और ये देखिए यहाँ पर मैंने अपनी सासू माँ को देने के लिए सुहाग का सामान लिया है। आप अपनी सुहागन सासू माँ को भी सुहाग का सामान दे सकते हैं, या फिर जेठानी, ननद, पड़ोसिन को आप करवा और सुहाग का सामान दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम पूजन शुरू कर देते हैं। और ये देखिए सबसे पहले हम पान के पत्ते पर गणेश जी की स्थापना करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने रोली से साथिया बना लिया है। ये देखिए इस प्रकार से हम पान के पत्ते पर जो गोल सुपारी होती है उसमें जो मोली होती है, आटी जिसको बोलते हैं, वो लपेट कर रख देंगे और इस प्रकार से पूजन कर लेंगे। पूजन में हम सबसे पहले गणेश जी को नहलाएंगे, उसके बाद वस्त्र पहनाएंगे और हल्दी, कुमकुम, अबीर, गुलाल, चावल आदि से पूजन करेंगे। और ये देखिए यहाँ पर दूर्वा चढ़ा देंगे, फूल चढ़ा देंगे, नैवेद्य चढ़ा देंगे। इसके बाद हम कर लेते हैं भगवान शंकर, माँ गौरी की पूजा, चौथ माता की पूजा करेंगे। यहाँ पर हम फूल चढ़ा देंगे। तो गुड़हल, कनेर, आंकड़ा, ये देखिए आप देख सकते हैं जो सफ़ेद आंकड़ा होता है उसके फूल चढ़ा देंगे, जलकुंभी के फूल चढ़ा देंगे। और जो धतूरा होता है, छोटी फूट जिसको कचरिया बोलते हैं हम, वो चढ़ा देंगे। बेलपत्र, फूल सभी भगवान को चढ़ा देंगे। और ये देखिए यहाँ पर हम चुनरी नहीं उड़ा पाएंगे तो इसलिए हम यहाँ माँ के चरणों में रख देते हैं। और श्रृंगार भी इस प्रकार से हम माँ के चरणों में रख देते हैं। फल चढ़ा देंगे, नैवेद्य चढ़ा देंगे।
अब हम करवे की पूजन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जो पटे पर मैंने करवा लिया है उसमें मैंने जल, दूध और अनाज के दाने डाले हैं। और जो करवा है उसके ऊपर मैंने सात खाजे और जो गुलगुले होते हैं, पुए जिनको बोलते हैं, वो रखे हैं। अब हम गणेश जी की पूजन कर लेते हैं। करवे की पूजन के बाद पृथ्वी माता की पूजन, जो दिया जल रहा है उसकी पूजन, और कर लेते हैं हम कलश की पूजन। कलश में हम माटी बांध देते हैं, मौली जिसको बोलते हैं। और ये देखिए, नारियल फोड़ने से पहले हम इस प्रकार से पूजन करते हैं नारियल की। और हमने यहाँ पर माँ को नमन कर लिया है, लोग दे लिया है। अब हम करवा चौथ की कथा पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको कथा पूरी पढ़कर नहीं सुना पाऊँगी, क्योंकि अगर मैं आपको कथा सुनाऊँगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं कथा पढ़ रही हूँ और इसके बाद मैंने हवन कर दिया है। अब हम हवन करने के बाद आरती कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर चौथ माता की पूजन आरती हो गई है। अब मैं छत पर जा रही हूँ और ये देखिए यहाँ पर कर लेती हूँ तुलसी जी की पूजा। तो फ्रेंड्स, तुलसी जी की पूजन हो गई है, आरती भी हो गई है। और ये देखिए चंद्रमा उदय हो गया है, लेकिन अभी पेड़ों की ओट में है तो हमें साफ नहीं दिखाई दे रहा है। जैसे ही ये थोड़ा ऊपर आ जाएगा तो हम पूजन करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, चंद्रमा ऊपर आ गया है। अब हम यहाँ पर चंद्रमा को अर्घ दे देते हैं, पूजन कर लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम पूजन करने के बाद पति के हाथ से जल और मिठाई खा लेंगे। और जो सुहाग का सामान है वो अपनी सुहागन सासू माँ को या किसी और सुहागन महिला जिसको आप देना चाहते हैं उसको दे सकते हैं। इसके बाद अपना व्रत खोल लें। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।